उदाहरण तीन, दी गई आकृति में यदि चतुर्भुज ए बी सी डी समरूप है चतुर्भुज पी क्यू आर एस तो पहला स्केल गुणक क्या होगा? चतुर्भुज ए बी सी डी का चतुर्भुज पी क्यू आर एस से। दूसरा, एक्स, वाई और जेड का मान ज्ञात कीजिए। तीसरा, चतुर्भुज ए बी सी डी का परिमाप कितना है? चौथा, दोनों चतुर्भुजों के परिमापों का अनुपात क्या होगा? बच्चों, अब हम उदाहरण तीन हल करने जा रहे हैं। इस उदाहरण में हमें दो चतुर्भुज ए बी सी डी और पी क्यू आर एस दिए हुए हैं और ये कहा गया है कि दोनों चतुर्भुज समरूप हैं। इस कथन को हमने यहाँ लिखा है, चतुर्भुज ए बी सी डी समरूप है चतुर्भुज पी क्यू आर एस के। समरूप होने का मतलब है कि इनकी संगत भुजाएँ निश्चित अनुपात में हैं, यानी हर एक भुजा अपनी संगत भुजा के साथ जो अनुपात बनाता है वो आपस में बराबर है, ये समरूप होने का मतलब है। और हमसे चार प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है, स्केल गुणक क्या है ए बी सी डी का पी क्यू आर एस से। उसके बाद एक्स वाई जेड का मान पूछा गया। आप देख रहे हैं कि चतुर्भुज ए बी सी डी में तीन भुजाओं की माप हमें दी हुई है। ये इकाइयाँ हैं, आठ इकाई, दस इकाई, बीस इकाइयाँ, और यहाँ पर एक्स दिया हुआ है, यानी इसकी वैल्यू हमें मालूम नहीं है। चतुर्भुज पी क्यू आर एस में दो मान दिए हुए हैं, एक तो पी क्यू का मान 21 इकाई है और आर एस का मान 30 इकाइयाँ हैं। क्यू आर और पी एस के वैल्यू हमें मालूम नहीं है और इसके लिए हमने वाई और जेड लिखा हुआ है। तो हमारा जो दूसरा प्रश्न है वो ये है कि आप एक्स वाई जेड की वैल्यू बताइए, इसका मान बताइए। तीसरा प्रश्न है ए बी सी डी का परिमाप हमें ज्ञात करना है। तो आप देख रहे हैं तीन भुजाओं की माप तो हमें मालूम है, चौथी भुजा की माप हमें यदि मालूम हो जाती तो हम ए बी सी डी का परिमाप निकाल सकते हैं। चौथा सवाल है दोनों चतुर्भुजों के परिमाप का अनुपात निकालना है। आप जानते हैं कि चतुर्भुज का परिमाप और यदि हम उसकी दो चतुर्भुजों के परिमापों का अनुपात निकालना चाहें तो वो स्केल गुणक के बराबर होता है। यदि हमने स्केल गुणक की गणना कर ली तो हम उसी उत्तर को मानेंगे चतुर्भुजों के परिमाप का अनुपात है। दूसरा तरीका हो सकता है कि जब सारे मान हमें मिल जाएंगे वाई, जेड और एक्स के, तो हम दोनों चतुर्भुजों का परिमाप निकाल लेंगे और फिर उसके बाद हम उनके परिमापों की तुलना करके बता सकते हैं कि उन परिमापों का अनुपात क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है स्केल गुणक क्या है। स्केल गुणक का मतलब होता है कि इन दो चतुर्भुजों की संगत भुजाओं का अनुपात क्या है। अगर दोनों चतुर्भुज समरूप हैं तो इनकी सभी संगत भुजाओं का अनुपात एक जैसे ही होंगे और यही समरूपता की शर्त है। तो यदि हम किसी एक भुजा एक जोड़े का अनुपात हम निकाल लें तो हमें स्केल गुणक मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए अब ए बी सी डी का पी क्यू आर एस से पूछा गया है, ये उल्टा भी हो सकता है, पी क्यू आर एस का ए बी सी डी से भी हो सकता है, लेकिन हमसे पूछा गया है ए बी सी डी का पी क्यू आर एस से जब हम स्केल गुणक लेंगे तो क्या होगा, यानी हमको पहली जो भुजा लेनी होगी वो ए बी सी डी की एक भुजा लेनी होगी और दूसरी भुजा जो लेनी होगी वो पी क्यू आर एस से लेनी होगी। अब आप देखिए केवल एक भुजा ऐसी है सी डी जिसके संगत भुजा आर एस का मान दिया हुआ, ये थर्टी यूनिट्स हैं और ये ट्वेंटी यूनिट्स हैं, बीस इकाइयाँ और तीस इकाइयाँ। तो हम स्केल गुणक निकालने के लिए इस तरह से लिखेंगे, स्केल गुणक बराबर किसी एक संगत भुजा की लंबाई का अनुपात। तो हम यहाँ पर सी डी लें, सी डी बटे आर एस, सी डी का मान है बीस और आर एस का मान है तीस। ये इकाइयाँ हैं, बीस इकाइयाँ और तीस इकाइयाँ। आप देखिए आपको इसका हल मिलेगा दो बटे तीन। तो आप कह सकते हैं कि इन दो समरूप चतुर्भुजों का स्केल गुणक ए बी सी डी से पी क्यू आर एस के लिए इसका मान दो बटे तीन है। तो यह आपका पहला उत्तर है जो स्केल गुणक के रूप में है और इसका मान दो बटे तीन है। यही मान आपका चौथे में भी आएगा, तो आप चौथे का भी उत्तर यही मान सकते हैं। आगे हम उसको और भी देखेंगे। आप दूसरे सवाल पे आइए। यहाँ पर हमें दिया हुआ है कि एक्स वाई जेड का मान ज्ञात करिए। एक्स यहाँ देख रहे हैं ये अज्ञात राशि है, वाई अज्ञात राशि है और जेड अज्ञात राशि है। यदि हमको स्केल गुणक मिल जाता है तो स्केल गुणक का उपयोग हम यहाँ पर करेंगे, और यदि हम इसका मान निकालना चाहते हैं एक्स का, तो इसके हम तुलना करेंगे इसके संगत भुजा पी क्यू से जिसका मान इक्कीस है। तो हम लिखेंगे कि x बटे इक्कीस, इन दोनों भुजाओं का अनुपात जो है वो स्केल गुणक के बराबर होगा। तो ये आपको मिलेगा दो बटे तीन के। आप इसको हल करें तो आपको मिलेगा, इसको हम आगे लिख सकते हैं x बराबर दो बटे तीन गुणित इक्कीस। इसको आप कटा दें, तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस, सात गुणित दो बराबर चौदह इकाइयाँ। चौदह जो मान है वो x का मान है, तो x बराबर आप चौदह प्राप्त कर लिए। आप चाहें तो यहाँ पर लिख लें बराबर चौदह इकाइयाँ। ठीक इसी तरह से आप y और z का मान ज्ञात करेंगे तो हम फिर से स्केल गुणक का उपयोग करेंगे तो हमको मिलेगा बी सी बटे क्यू आर, या हम सीधे सीधे लिखें आठ बटे वाई, आठ बटे वाई बराबर फिर से स्केल गुणक दो बटे तीन। इसको आप रिवर्स कर लें, उल्टा कर लें तो आपको मिलेगा y बटे एट बराबर y बटे आठ बराबर तीन बटे दो, और इसको आगे बढ़ाइए तो y बराबर आपको मिलेगा तीन बटे दो गुणित आठ, और इसको हल करने पर आपको मिलेगा दो को आप कटाइए आठ के साथ तो चार बार कटेगा, चार तिया बारह, तो आपको मिला y का मान बारह।
एक्स का मान आपको मिला था चौदह और वाई का मान आपको मिला बारह इकाइयाँ। तो वाई की जगह पर आप लिख सकते हैं बारह इकाइयाँ। अब आगे देखिए, इसी तरह से हम जेड को हल करेंगे तो जेड के लिए लिखेंगे ए डी बटे पी एस यानी दस बटे जेड। तो ये आपको मिलेगा दस बटे जेड बराबर फिर से ये स्केल गुणक दो बटे तीन के बराबर होगा। तो दस बटे जेड का मान हुआ दो बटे तीन। आप इसको, इसका व्युत्क्रम लीजिए तो आपको मिलेगा जेड बटे दस बराबर तीन बटे दो। और इसको आप आगे बढ़ाइए, हल करिए तो जेड बराबर मिलेगा तीन बटे दो गुणित दस, यानी दो और ये पाँच बार में कटा, ये आपको मिला पंद्रह। तो आप जेड की वैल्यू लिख सकते हैं यहाँ पर पंद्रह पंद्रह इकाइयाँ। अब आप देखिए जरा इनके बीच संबंध क्या है, आप जाँच कर, जाँच सकते हैं। ये बीस है और तीस है। आप देख रहे हैं कि सी डी का डेढ़ गुना आर एस है, बीस का तीस हुआ तो दस का डेढ़ गुना पंद्रह, ये आपका उत्तर सही है। आठ का डेढ़ गुना बारह, ये भी आपका उत्तर सही है। और चौदह का डेढ़ गुना इक्कीस, यानी आपका ये उत्तर भी सही है। तो आपने तीन जो मान थे एक्स वाई जेड के वो प्राप्त कर लिए। अब तीसरा सवाल देखिए, हमको ए बी सी डी का परिमाप भी पूछा गया है। ए बी सी डी का परिमाप आप देखिए, चार संख्याएँ हैं तो तीसरे का उत्तर हम यहाँ पर लिखते हैं। ए बी सी डी के परिमाप के लिए आपको A B B C C D और डी ए का योग करना होगा और इन सभी के मान आपको पता हुआ है, पता है। एक्स का मान है चौदह, ए बी का मान चौदह है तो चौदह इकाइयाँ प्लस आठ इकाइयाँ प्लस बीस इकाइयाँ और प्लस दस इकाइयाँ, इनको आप जोड़िए, आपको मिल जाएगा बीस और दस तीस, चालीस, अड़तालीस और चार बावन, यानी एक आपको मिला परिमाप बावन इकाइयों के बराबर। और इसके बाद आपको इनका दोनों परिमापों का अनुपात भी पूछ, पूछा गया है, दोनों चतुर्भुजों के परिमाप का अनुपात क्या होगा, तो एक अनुपात आपको बावन मिल गया। वैसे ही आप इसको जोड़ लीजिए तो आपको दूसरे चतुर्भुज पी क्यू आर एस का अनुपात मिल जाएगा। आप देखिए यहाँ पर इक्कीस है, बारह है, ये तैंतीस हो गए, और तीस को आप मिलाइए तिरसठ और पंद्रह, तिरसठ दस तिहत्तर, पाँच अठहत्तर। तो ये इसकी परिमाप आपको सेवेंटी एट या अठहत्तर मिली। आप देख लीजिए इसका डेढ़ गुना है कि नहीं, छब्बीस दूनी बावन और छब्बीस दिया अठहत्तर, ये भी आपका परिमाप सही है। अब इनका यदि आप अनुपात लेना चाहते हैं तो आपको इसी क्रम में लेना पड़ेगा, ए बी सी डी का अनुपात और पी के और एस का अनुपात, तो अनुपात आपको मिल जाएगा। हम चौथे सवाल को लिखना चाहते हैं, यहाँ पर चौथा लिख लें, ए बी सी डी का परिमाप, का परिमाप बटे P P Q R S का परिमाप, और आपको मिलेगा ये बावन बटे अठहत्तर। छब्बीस से आप इसको घटा सकते हैं, छब्बीस दूनी बावन और छब्बीस दिया अठहत्तर, तो आपको मिला दो बटे तीन। आप देखिए पहले जैसे हमने आपसे कहा था कि इसका मान स्केल गुणक के बराबर ही है, तो स्केल गुणक जो आपको मिला था दो बटे तीन, वही आपको दोनों चतुर्भुजों के परिमाप का अनुपात भी उसी रूप में प्राप्त हो रहा है। तो ये आपका चौथा उत्तर है। इस तरह से बच्चों ये उदाहरण तीन हल होता है।